इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपनी streamlit की लाइब्रेरी को एक्टिवेट करके ऐप्स बनाने के बाद डिप्लॉय कर सकते हैं। यानी कि एक फ़ाइनल ऐप आपने लोकली बनाई है, आपके पास फाइनल ऐप आ गई है, रिक्वायरमेंट्स की फ़ाइल आ गई है, and how you can actually deploy these two things online. और आपको जब भी कोई चीज़ डिप्लॉय करनी होती है, इसका मतलब ये है कि आपको एक ऐसा कंप्यूटर चाहिए जो कहीं पे पड़ा हुआ है and that is available for people, यानी कि python 3.9 या 3.9 से ऊपर उसके अंदर इंस्टॉल है। आप ये दो फाइलें देंगे और आपके नाम पे वो पूरी की पूरी एक ऐप बना देंगे। और इस ऐप को बनाने के लिए आपको जो फाइल्स की रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे मैंने आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे पास एक ऐप है जिसका नाम है word cloud app dot py, और एक हमारे पास रिक्वायरमेंट की फाइल है जिसके अंदर जितने भी हमारे पास वर्जन्स ज़रूरी थे इस ऐप के लिए वो पड़े हुए हैं। सो, पहला काम आपने क्या करना होता है, आप उस ऐप को एक दफ़ा रन करके लोकली देखते हैं। Something like this, streamlit run word cloud app dot py. जैसे मैंने इसको रन किया, it should open for me this kind of file. और यहाँ पे अगर मैं इसको रन करना चाहूँ, मैं कोई भी इसके अंदर फाइल डालूंगा, जैसे मैंने ये प्रोग्रेसिव गैन्स वाला अपना पेपर डाला, and now you can see कि मेरे पास एक word cloud बन के आ गया। What if I want to run this same app on an online version? That's what I am gonna show you. अब आपने क्या करना है, वापस जाना है अपने कोड पे, यहाँ से इसको कंट्रोल सी करके क्लोज कर देना। क्लोज मैंने कर दिया। मैं यहाँ से टर्मिनल से आपको बंद कर देता हूँ। ये दो फाइल्स जो मेरे पास हैं, इस requirement dot T x T और word cloud app dot py, इन दोनों के ऊपर अब हमने काम करना है। इसके लिए जिन जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत है उसके बारे में हम बात करते हैं। Let me see, okay. So सबसे पहले आपका काम क्या है, आपने जाना है गूगल पे, यहाँ पे जाना है गिटहब के ऊपर। गिटहब पे जाने के बाद आप अपनी लॉगिन आईडी से अपना लॉगिन कर लेंगे, ठीक है, और अपनी प्रोफाइल पे चले जाएंगे, राइट लाइक this. यहाँ पे जाने के बाद आप एक रेपोजिटरी बनाएंगे, न्यू रेपोजिटरी। यहाँ से मैं न्यू रेपोजिटरी बनाता हूँ। यहाँ पे मैं कहता हूँ word word cloud app, ठीक है। मैंने इसको नाम दे दिया word cloud app test, word cloud app test, यहाँ पे मैंने ये नाम दे दिया। या आप इसको ये भी कह सकते हैं word cloud. तो मैंने word cloud, डब्ल्यू बड़ा और सी बड़ा, इस तरीके से इसका नाम बना दिया। यहाँ पे मैं लिखता हूँ this repository is about an application to make the word cloud from, अच्छा वर्ड नहीं है, word cloud है, from any kind of documents, ठीक है, डॉक्यूमेंट या डॉक्यूमेंट्स। इसको मैं टोटली इस वक्त प्राइवेट रखता हूँ जस्ट फॉर the sake, या इसको मैं पब्लिक कर देता हूँ फॉर now, ठीक है। यहाँ पे ऐड रीडमी फाइल भी मैं डाल देता हूँ और गिट इग्नोर और बाकी लाइसेंस यहाँ पे मैं इसको आ, कोई भी लाइसेंस यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ, क्रिएटिव कॉमन का, या चलें अपाची लाइसेंस मैं यूज़ कर लेता हूँ। क्रिएट करता हूँ रेपोजिटरी।
ये मेरे पास एक रेपोजिटरी आ गई। Now I can add files here. मैं यहाँ पे अपलोड फाइल्स पे क्लिक करूँगा और एग्जैक्टली वो दोनों फाइल्स को उठा के मैं यहाँ पे पेस्ट करने वाला हूँ। So you need to take those two files जो आपने प्रोजेक्ट जिसके ऊपर अपना डेवलप किया है, and then based on that you have to actually, uh, upload those two files. मैं दोनों फाइल्स को यहाँ पे ले आता हूँ, just give me one second. Okay, तो ये मेरे पास word cloud ऐप आ गई और requirement dot T X T. मैंने दोनों फाइलों को पकड़ा, यहाँ पे ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये दोनों फाइलें मेरे पास यहाँ पे आ गई एंड I can say कि ये हमने कमिट चेंजेस कर दी। And now you can have a look कि हमारे पास word cloud ऐप भी है, रिक्वायरमेंट्स की फाइल भी है, लाइसेंस भी है, रीड मी टेक्स्ट भी है। तो मैं रीड मी टेक्स्ट को यहाँ से एडिट कर सकता हूँ, but I don't need to do that. मेरे पास ये दोनों इस वक्त मौजूद हैं। What I have to do now, I have to go to Streamlit, Streamlit, Streamlit पे जाने के बाद मुझे यहाँ से साइन इन या साइन अप करना है। अगर मेरे पास साइन इन की ऑप्शन है then I have to do this sign in. और साइन इन करने के लिए मुझे बेसिकली अपना गिटहब का आईडी इसके साथ लगाना होगा, या I can go with, uh, Google, या it's totally up to you. तो आपके पास ऑप्शन आएगी, मैंने इस वजह से हाइड किया because I just want to sign in with my account and I don't want to share that email with you. तो just, just for the sake of safety, तो मुझे वो चीज़ यहाँ से इस वजह से मैंने वो यहाँ पे आपको नहीं दिखा रहा। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि आपने क्या करना है, आपने streamlit पे जाना है, इस पेज के ऊपर साइन इन या साइन अप पे क्लिक करना है। अगर आपके पास अकाउंट है तो साइन इन, नहीं है तो साइन अप। मेरे पास अकाउंट है, सो इस वजह से मैं यहाँ पे साइन इन करके अपना ऑथेंटिकेटर कोड भी मुझे डालना पड़ेगा एंड then मैं streamlit को ऑथराइज कर दूंगा। ओके, तो ये मैंने साइन इन कर लिया अब यहाँ पे, ठीक है। ये मेरी कुछ ऐप्स बनी हुई हैं which, uh, most of them are actually not really useful for, for other people. तो मैं सिर्फ प्रैक्टिस के लिए लोगों को दिखा रहा था, तो कुछ इसमें से मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि पीपल कैन एक्चुअली अंडरस्टैंड कि आप ऐप्स को सिर्फ उतना रखें जितनी ज़रूरी हैं ऐप्स। तो मैंने कई ऐप्स यहाँ पे डिप्लॉय की हुई हैं, I just want to remove them now. तो आप इस तरीके से अपनी ऐप्स को मैनेज भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। ओके, सो ये मेरे पास इस तरीके से चीज़ें आ गई हैं। Now I have to click on new app, use existing repo, यहाँ से भी आप कर सकते हैं, using, uh, create from sample app template आप यहाँ से भी कर सकते हैं, create new app with GitHub code spaces. तो बेसिकली मुझे एग्जिस्टिंग रेपोजिटरी से ऐप बनानी है जो मैंने पहले ही बनाई हुई है। तो ये मेरे पास एग्जिस्टिंग रेपो आ जाएगी word cloud की, पहले ही रेपो यहाँ पे आ गई, मेन ब्रांच के अंदर है ये। और ऐप का जो नाम है ये आपको याद होना चाहिए, जैसे मैंने आपको दिखाया था, this is word underscore cloud underscore app. तो मैं यहाँ पे लिखूँगा word underscore cloud underscore app. अगर आपने ऐप डॉट पाई लिखा हुआ है तो इट्स अप टू यू, लेकिन मेरे वाली फाइल का नाम ये है। सो, ये मैंने ऐड कर दिया और ऐप का यू आर एल ये वाला मेरा आ जाएगा, ठीक है। You can try to change this U R L as well, यहाँ पे अंडरस्कोर है नॉट डैश, तो you can also try to change this U R L domain, तो आपकी जो ऐप है वो यहाँ पे आएगी। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, अ, word cloud डैश तुफैल, तो ये डोमेन अवेलेबल है। तो जब भी आप word cloud डैश तुफैल लिखेंगे डॉट streamlit डॉट ऐप, तो ये ऐप आ जाएगी। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ word cloud, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई हमारे पास डोमेन अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ codanics, codanics, now you can see कि ये हमारे पास डोमेन अवेलेबल है। तो अगर आप लिखेंगे word cloud dash codanics dot streamlit dot app, तो आपके पास ये चीज़ आ जाएगी। एडवांस सेटिंग में आप जा सकते हैं, python का वर्जन 3.10.9 जो भी आपके पास इंस्टॉल है आप वो रख सकते हैं। मैं 3.9 इस वजह से कर रहा हूँ because this is more accurate file. इसके साथ ही यहाँ पे आप सीक्रेट टोमल फाइल वगैरह भी बना सकते हैं which can help you to store your A P Is जो आपकी प्राइवेट होती हैं, you don't want to share the A P I, लेकिन ऐप के अंदर आप यूटिलाइज करने की पावर देते हैं। So you can create these kind of files as well, लेकिन हम, हम अभी के लिए यूज़ नहीं कर रहे, इस वजह से मैं इसे सेव करता हूँ and then I will click on deploy. And now what will happen, it will take the data from Streamlit app, यहाँ से ये डेटा लेगा सारा, रिक्वायरमेंट्स की फाइल लेगा, and then it will create and bake that file. यहाँ पे ये ऐप बन रही है, ठीक है। अब इस ऐप को हम बना रहे हैं, it will take a little bit of time, लेकिन ये जैसे ही ऐप हमारे पास बन जाएगी यू विल सी कि ये पूरी की पूरी ऐप हमारे पास बेक हो रही है। अगर आप यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करेंगे like this, then you can see कि आपके पास हो क्या रहा है यहाँ पे। So everything which we have written down in the code format वो यहाँ पे अब अपलोड हो रही है, ठीक है। Now you can see कि some of the time it takes a lot of time, एक से दो मिनट से पाँच मिनट तक ये ऐप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से अपलोड हो जाती है। And then it can also help you to actually deploy your app if something goes wrong, ठीक है, एरर्स वगैरह अगर कोई आ जाती हैं। अब काफ़ी लोग क्या करते हैं, वो जो भी अपनी ऐप के अंदर चेंजेस हैं then they can refresh their apps by actually rebaking that later on.
लेकिन आप ये वाली गिटहब रेपोजिटरी को सेपरेट अपने पास क्लोन करके इसको सेपरेटली आप फेच भी कर सकते हैं, पुल भी कर सकते हैं, पुश भी कर सकते हैं, whatever you want to do on this GitHub repository. और आप अगर इस, इस रेपोजिटरी word cloud के अंदर कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल, अ, चीज़ें भी लिखना चाहें, you can also write down that one as well. So, uh, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, it's, it actually takes a little bit more time than expected. अगर आप चार से पाँच मिनट वेट करेंगे, your app will be ready here. साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, जो मैंने पिछले, अ, लेक्चर के अंदर भी बताया था कि ये requirements dot T x T की फ़ाइल के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप please pip reqs, pip R E Q S, pip R E Q S जो हमारे पास एक लाइब्रेरी है, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ पिप रेक्स, ये एक ऐसी लाइब्रेरी है which can help you to create the requirement dot T x T file automatically. So ये आपको खुद से नहीं करनी पड़ेगी, आप यहाँ पे पिप इंस्टॉल रेक्स करेंगे उसी इन्वायरमेंट के अंदर और उस डायरेक्टरी में जाके you can actually use this pip reqs, uh, command, जिससे ऑटोमेटिकली आपकी रिक्वायरमेंट्स की जो फाइल है वो डेवलप हो जाएगी, जो हमें यहाँ पे, अ, अपलोड करने के लिए भी चाहिए होती है। ठीक है, अब अगर यहाँ पे देखें तो आपके पास कुछ, अ, वार्निंग्स भी आ रही होंगी, you are using pip version this, however version should be consider updating the this one, this one, that one. तो आपको ये इंस्टॉल करने की ज़रूरत है, आपको ये काम करने की ज़रूरत है, या क्या हमारे पास हो रहा है। और यहाँ पे streamlit के अंदर एक और एक अच्छी बात यह है कि ये टोटली फ्री है, you don't need to pay anything. ठीक है, ये सब कुछ टोटली फ्री है जो यहाँ पे चल रहा है। और आपने देखा कि मैक्सिमम हमें एक से डेढ़ मिनट लगा है, and now our app is kind of ready. You can now work on this app here. और अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं, इनवाइट भी कर सकते हैं यहाँ पे लोगों के साथ। ठीक है, और इसको आप पब्लिक भी कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेट करेंगे तो ये यहाँ पे प्राइवेट तरीके से शो होगी, अगर पब्लिक करेंगे तो ये ऐप का कोड जो है वो लोगों के लिए पब्लिकली अवेलेबल होगा। You can copy this link and you can also use this link to actually work on your app. Social media पे शेयर करनी है डायरेक्टली यहीं से कर सकते हैं। एम्बेडेड लिंक आपको चाहिए टूल बार के साथ या किसी और चीज़ों के साथ, because you can use this embedded link inside your documents as well, और आप इन एम्बेडेड लिंक्स को अपनी वेबसाइट के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। So it's totally up to you. लेकिन जैसे आप यहाँ पे गिटहब वाले लिंक पे क्लिक करेंगे, you will find the repository जहाँ पे पूरी फाइल का कोड मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, so I mean this is how you can work on Streamlit app. अब ये मेरे पास ऐप आ गई है और ये ऐप मेरे लोकल पीसी पे नहीं चल रही, लेकिन it's working on a cloud with this link. अगर आप इस लिंक को देखें तो this is called word cloud dash codanics dot streamlit dot app. ठीक है, तो यहाँ पे ये मेरे पास आ गई है and now I can try if this is working fine और नॉट। तो मैं वही अपने पास जो पीडीएफ की फाइल थी वो यहाँ पे ड्रैग करता हूँ ड्रैग करने के बाद now it will take some time क्योंकि ऑनलाइन वर्जन चल रहा है यहाँ पे, and, uh, then I can actually show you कि ये ऐप किस तरीके से ऑनलाइन काम करती है। नाउ इट्स टोटली फंक्शनल, कोई भी इसे एक्सेस कर सकता है। अगर मैं यहाँ पे शेयर के ऊपर क्लिक करके इसको पब्लिक करता हूँ, ठीक है, अगर मैं पब्लिक नहीं करता, only invited people actually can see this. So ये मैंने इसको पब्लिक किया हुआ है, यहाँ पे आप देखें ये मेरे पास सेम वैसे ही काम कर रही है which I was, uh, working online, uh, on, on local PC. तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे word cloud है, ठीक है। एक चीज़ जो मैंने पहले नहीं बताई थी word cloud में, आप यहाँ से इनकी विड्थ और हाइट जो है प्लॉट की वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं, and, uh, you can create your own word, word cloud based on this parameter selective cloud height and cloud width की बेस पे। And now this app is totally functional and this can help you to build up your portfolio. अगर आपसे कोई पूछता है कि आपको क्या आता है, then you can say कि हमने डिफरेंट किस्म की डेटाबेस की बेस के ऊपर, डेटा की बेस के ऊपर ऐप्स जो हैं वो डेवलप किए हैं। One of them is called word cloud generator, and then you can utilize this power of word cloud to actually show your portfolio. ये ऐप का लिंक जो है मैंने आपको दिखाया है, तो प्लीज़ इस ऐप, ऐप को देखें जहाँ के, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी पेस्ट कर दिया, which can help you a lot. इस तरीके से आप डिप्लॉय करते हैं ऑन streamlit फ्री, um, server के ऊपर। एक लिमिट ये है कि जब आप streamlit के ऊपर डिप्लॉय करते हैं ऐप्स को, तो आपको एक ऐप को प्राइवेट रखने की इजाज़त होती है फ्री में, otherwise you can purchase their, um, subscription as well. और उसको एक्सप्लोर करने के लिए what we can do, we can go to Streamlit, ठीक है। streamlit के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पे इनके डॉक्यूमेंट्स पढ़ सकते हैं। जनरेटिव एआई कंपोनेंट्स, क्लाउड की बात करें तो ये हम इस पे बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप चेक करें कि क्लाउड के ऊपर कैसे आप काम कर सकते हैं। यू कैन सी कि you can deploy, manage and share your apps within the cloud directly from Streamlit, all for free, ठीक है। सो यहाँ पे आप सब कुछ कर सकते हैं। ये पूरा मेथड लिखा हुआ है कैसे आप करते हैं इस पे काम, and, uh, how you can actually deploy your apps, ठीक है। क्या क्या चीज़ें चाहिए उन्होंने ये भी यहाँ पे बताया हुआ है। And if you go and check तो आपके पास अच्छी खासी यहाँ पे पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो अवेलेबल है। And if you click on get started, there you will go to the sign up page, और जो आपके पास मेन पेज था इनका आप उसके ऊपर चले जाते हैं। And you can also read their blogs about actually defining the app या डिप्लॉइंग द ऐप, एंड आप यहाँ पे वो भी रीड कर सकते हैं, ठीक है जी। तो आप इसको ज़रा एक्सप्लोर करें। ये तो एक क्लाउड है जिसके ऊपर आप अपलोड कर सकते हैं अपनी ऐप्स को। एक और क्लाउड भी है बाय द वे, streamlit के ऊपर अगर आपकी ऐप एक स्पेसिफिक मुद्दत तक कोई बंदा क्लिक करके नहीं चलाता तो ये इसको डॉर्मेंट कर देते हैं। डॉर्मेंट का मतलब होता है कि कोड अवेलेबल होता है लेकिन रिसोर्सेज यूज़ नहीं हो रहे होते। आई थिंक दैट्स 48 आवर्स या 24 आवर्स तक, और अगर आप यूज़ कर रहे हैं दैट्स अ गुड थिंग। इसके अलावा जो हमारे पास और क्लाउड्स हैं, एक तो है हिरोकू, हिरोकू ठीक है, तो आप यहाँ पे भी अपनी python की streamlit की ऐप्स को अपलोड कर सकते हैं, but then you have to, uh, think about it कि ये प्राइसिंग भी है इसकी and, uh, there are many other resources जो आपको यूटिलाइज़ करने पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल बेसिक के लिए पाँच डॉलर पर मंथ है, प्रोडक्शन के लिए पच्चीस एंड एडवांस के लिए दो सौ पचास, इंटरप्राइज के लिए you have to contact them. तो आप क्या कर सकते हैं, अपनी जितनी भी ऐप्स हैं यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं ऑन क्लाउड server. फिर आपके पास अमेज़न वेब सर्विसेज जो है, ए डब्ल्यू एस के जो क्लाउड सर्विसेज हैं, वहाँ पे भी अपनी ऐप्स को डिप्लॉय कर सकते हैं। A W S to deploy Streamlit apps. तो आप streamlit ऐप्स को ए डब्ल्यू एस के ऊपर भी डिप्लॉय कर सकते हैं and there are many tutorials out there कि आप अपना इंस्टेंस जनरेट करेंगे, अपनी ऐप का कोड वहाँ पे देंगे and then you can link that to your domain as well. ठीक है, तो इसके ऊपर भी हम आने वाले दिनों के अंदर काम करेंगे, but the most important thing is कि आपको डिप्लॉयमेंट का पता हो कि कैसे करनी है, कौन सी फाइलें ज़रूरी चाहिए, कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें ज़रूरी चाहिए होती है। यहाँ तक के लिए इतना ही। अगर आपने लाइक नहीं किया तो please do like this lecture, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe this channel, और अगर आपको लगता है कि you can be helpful for us please share our lectures. Take care, अपना ख्याल रखें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जहाँ पे और भी डिफरेंट किस्म की ऐप्स को हम बनाने वाले हैं। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।